इतनी सिंपल सी रेसिपी के लिए आपको जाकर के रेस्टोरेंट में तीन सौ रुपये खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। घर पे बनाओ और पूरा घर मिल करके खाओ। तो चलिए बना लेते हैं मलाई पनीर टिक्का। सबसे पहले एक जार लेंगे और उसमें डालेंगे हरा धनिया, चार से पाँच हरी मिर्चें, डेढ़ चम्मच क्रीम चीज़, एक चम्मच फ्रेश क्रीम। अब इसमें डालेंगे काजू और मैंने यहाँ पर काजू का पाउडर बना के रखा है, वो डाला है। आप चाहें तो पाँच से छः काजू डाल सकते हैं। अब इसका हमें पेस्ट बनाना है, लेकिन पानी नहीं डालेंगे। तो पेस्ट हमारा यहाँ पे तैयार हो चुका है। चलिए अब डालते हैं एक बर्तन में पनीर। और मैंने यहाँ पे ले रखा है 400 ग्राम पनीर और उसको इस तरह से क्यूब्स में काटा हुआ है, थोड़ा सा मोटा। इसमें डालेंगे रेड येलो बेल पेपर और साथ में शिमला मिर्च और उसको भी मैंने पनीर की तरह ही स्क्वायर काटा है। आधा चम्मच नींबू का रस डालेंगे और आधा चम्मच डालेंगे सफ़ेद मिर्च का पाउडर। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद जो हमने पीस करके रखा था वो पेस्ट डालेंगे। अब यहाँ पर दही को छलनी में रख करके मैंने थोड़ी देर छोड़ दिया था तो जो दही में पानी था वो निकल गया, यानी हमें चाहिए गाढ़ा दही और दही खट्टा मत लीजिएगा। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच भुने चने का आटा। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे, उसके बाद डालेंगे एक टुकड़ा अदरक का ऊपर से घिस करके। इसके अंदर आप अदरक का पेस्ट मत डालिएगा, ऊपर से इस तरह से घिस करके डालिएगा, अच्छा लगेगा। साथ में डालेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर, अच्छे से मिक्स करेंगे। एक घंटे के लिए इसे ढक करके छोड़ देंगे। अच्छे फ्लेवर के लिए इसे मैरिनेट करना ज़रूरी है एक घंटा। पर जब भी आपको टिक्का बनाना है तो बस आपको क्या करना है, ये टिक्का की स्टिक आती है, इसको लेना है और इसके अंदर एक के बाद एक आपको इस तरह से लगाते जाना है। अब आपकी मर्ज़ी है आपको कौन सा कलर पहले लगाना है। इसी तरह से हमें सारे बना करके एक बार में तैयार कर लेने हैं। ये टिक्का स्टिक आसानी से दुकान पे मिल जाती है। अब एक बर्तन लेंगे नॉन स्टिक और उस पर डालेंगे थोड़ा सा बटर और उसके बाद जो टिक्का स्टिक हमने तैयार की थी, बस आपको वो रखने हैं और अच्छे से इसके ऊपर जो बचा हुआ मिक्सचर लगाएँगे। अब आपको इसे चारों तरफ़ से अच्छे से सेकना है। इसमें धनिया बहुत थोड़ा सा जाता है और नमक का ध्यान रखिएगा क्योंकि चीज़ में भी नमक होता है। तो अपने स्वाद के हिसाब से बना करके तैयार कीजिए और जब खाना हो तब बनाइए, मैरिनेट करके रखिए और इन्जॉय कीजिए। थी ना कितनी सिंपल सी रेसिपी। तो इसको खाने के लिए बेकार में अपना पैसा वेस्ट मत करो, घर पे बना के खा लो। मिलते हैं आपसे फिर अगले वीडियो में।